नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चल रही होगी। प्यारे बच्चों जल्दी से आ जाइए, सेशन से जुड़ जाइए, क्योंकि आज हम पाँच नंबर पक्के करने वाले हैं। जो हमारे एग्जाम में एक सिलेबस में एक टॉपिक है जिसका नाम पत्र लेखन, और पत्र लेखन से हमारे जो एग्जाम में आएगा अनौपचारिक औपचारिक दोनों विकल्प में होंगे। आप दोनों में से कोई सा भी कर सकते हैं, चाहे तो औपचारिक कीजिए चाहे अनौपचारिक कीजिए, ठीक है। लेकिन मैं तो सुझाव दूंगा कि आप लोगों को औपचारिक पत्र लिखना है, क्योंकि बहुत कम बच्चे होते हैं, सौ में से कोई दस ही बच्चे होते हैं जो औपचारिक लिख, पत्र लिखता है, और लगभग लगभग बच्चे सभी अनौपचारिक पत्र ही लिखते हैं, ठीक है। तो जल्दी से जुड़ जाइए, कुछ ही सेकंड्स में यानी कुछ ही समय में हम लोग पूरा का पूरा पत्र लेखन को समझ लेंगे। तो आ जाइए, जुड़ जाइए मेरे साथ आपके Adda247 class ninth and tenth के साथ में। आ जाइए जल्दी से प्यारे बच्चों। तो आज हमारा टॉपिक क्या होगा, फाइव मार्क्स का होगा, जिसका नाम है पत्र लेखन। क्या नाम है? पत्र। फाइव मार्क्स का होगा, ध्यान रखना। और यहाँ से है ना हमें एक भी नंबर यानी कि आधा यानी किसी प्रकार कोई भी नंबर नहीं कटवाना है। पहले तो हम ये जानेंगे कि पत्र लेखन का प्रारूप कैसा होता है, कैसे लिखेंगे हम लोग, हमें पता होना चाहिए कैसे स्टार्ट होता है, कहाँ से स्टार्ट होगा, भी लेफ्ट से होगा, राइट से होगा या कहाँ से होगा। तो पहले हम लोग एक बार मैं आपको दिखा देता हूं कि ये मान लो हमारा एक पेज है कॉपी का, ठीक है। पेपर में जो सीट दी जाएगी जिसमें आप लोग पत्र लिखेंगे, तो एक सीट दी जाएगी आपको, तो उसमें मान लो ये पेज है, तो कैसे लिखेंगे हम लोग। तो देखो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये लेफ्ट है और ये क्या है, राइट है, ठीक है। तो कहाँ से स्टार्ट किया हम लोगों ने, लेफ्ट से किया है। तो ध्यान रखना, कोई भी चाहे तो औपचारिक हो चाहे अनौपचारिक पत्र हो, तो हमें लेफ्ट से ही स्टार्ट करना है, राइट से हमें बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करना है, ठीक है। हाँ, तो देख लीजिएगा, ध्यान से समझना है आप लोगों को, अच्छे से देख लीजिएगा, फिर मैं आपको समझा दूंगा यहाँ क्या आएगा और क्या क्या नहीं आएगा। अब देखिए, ये है आपका एक प्रारूप है पत्र लेखन का। अब यहाँ कैसे, जैसे कि मान लो आप लोगों ने साधारणतया आप लोगों को छुट्टी चाहिए स्कूल से कि बड़े भाई की शादी है सर, मुझे दो दिन का अवकाश चाहिए, तो आप लोगों को क्या लिखना पड़ेगा, प्रार्थना पत्र लिखना होगा, जो किसके अंतर्गत आता है, क्योंकि पत्र आपका दो प्रकार का होता है, औपचारिक और अनौपचारिक। अब जो प्रार्थना पत्र आप पत्र आप लोग लिखते हैं तो वह औपचारिक के अंतर्गत आता है, क्योंकि जो औपचारिक पत्र होता है वह एक सरकारी कार्यालय से दूसरे सरकारी कार्यालय में या किसी भी सरकारी कार्यालय में लिखा जाता है। और अनौपचारिक में क्या होता है, हमारे दुख सुख की बातें एक दूसरे से शेयर की जाती हैं कि यार क्या करूं, मेरा एग्जाम अच्छा तो आया पर डर लग रहा है यार, थोड़ा सा ऐसा लगता है कहीं रह ना जाऊं एक दो नंबरों से। तो अपने दुख सुख की बातें आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, वो होता है अनौपचारिक। तो यहाँ जो आप लोग लिखते हो, ये जो ये ये जो तीन लाइनें में आपने जो भी लिखा है ये होता है प्रेषिती का। अब प्रेषिती क्या होता है ये भी पता होना चाहिए, यानी कि मैं आपको लिख रहा हूं एक पत्र, ठीक है, तो मैं लिख रहा हूं ना, तो मैं तो कहलाता हूं प्रेक्षक। ध्यान रखना दोनों शब्दों को, प्रेक्षक और प्रेषिती। प्रेक्षक तो क्या होता है, लिखने वाला। क्या होता है, लिखने वाला। और प्रेषिती होता है जिसे लिखा जाता है, यानी कि जिसको प्राप्त हो जाए, जिसे लिखा जाता है, जिसे लिखा जाता है। ध्यान से समझना, बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा कि बस इन कुछ समय में, जितने समय में ये सेशन कंप्लीट करूं, तो आपको जैसे ही कंप्लीट करूं तो आप लोग कहो कि हाँ अब मैं किसी भी प्रकार का पत्र लिख सकता हूं, ठीक है। तो ये हो गया, जैसे कि आप लोग लिखते हैं ना प्रार्थना पत्र लिख रहे हो, औपचारिक पत्र, तो आप लोग देखो लिखते हो ना सेवा में, लिखते हो नहीं लिखते, लिखते हो ना इस प्रकार से, तो इस प्रकार से आप लोग लिख देंगे। ये तो हो गया प्रेषिती, प्रेषिती का पता। अब ये हो गया, आप लोग लिखते हो विषय, क्या लिखते हो, विषय, तो आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को, ठीक है। हाँ, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो समझ में आया, ये तो हो गया प्रेषिती का पता जिसे लिखा जाता है, ठीक है। जैसे कि मैं लिख रहा हूं आप लोगों को, तो आप लोगों का पता यहां हो गया। अब यहां सब्जेक्ट लिखा जाता है, विषय, कि आपको क्या चाहिए भी, दो दिन का अवकाश चाहिए भाई सर जी मुझे मेरे भाई की शादी है, या कोई कहता है ना कि सर उसकी शादी है मुझे दो दिन की छुट्टी अवकाश चाहिए, किसकी शादी भाई, समझ जाता है सामने वाला, अपने अपनी भावनाओं को सब समझते हैं, ठीक है। कोई भी हो सकता है, एक्स वाई जेड, ज़्यादा गौर मत करना, समझना है। सब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ आप लोग महोदय, मान्यवर, जो भी एक्स वाई जेड आपसे बड़ा है, आपसे छोटा है, या क्या है, मित्र है, प्रिय मित्र है, कुछ भी है एक्स वाई जेड, वहां आप लोग लिख सकते हैं। फिर यहां से स्टार्ट करते हैं आप लोग, उपयुक्त विषय अंतर्गत नंबर निवेदन है कि मेरे भाई की शादी है, ऐसे ऐसे ऐसे, मैं इस क्लास का छात्र हूं, मुझे, यानी मुख्य विषय वस्तु लिखने है यहाँ पर, मुख्य विषय वस्तु।
मुख्य विषय वस्तु, ठीक है। यहां आप लोग लिखेंगे फिर धन्यवाद। और ये होता है ना प्यारे बच्चों, ये होता है प्रेक्षक का पता। और प्रेक्षक क्या होता है मैं बता चुका हूं, लिखने वाला। जैसे मैं आपको लिख रहा हूं तो ये मेरा पता, समझ में आया। अब एक सरकारी कार्यालय दूसरे सरकारी कार्यालय में लिखा जाता है तो एक यहाँ क्रमांक से स्टार्ट कर लेते हैं बीच में। यहाँ चाहो तो आप लोग दिनांक लिख सकते हैं राइट में बस, और कुछ भी आपको राइट में लिखने की आवश्यकता नहीं है, चाहे कोई सा भी हो, चाहे अनौपचारिक पत्र हो चाहे अनौपचारिक पत्र हो, ठीक है, ध्यान रखना। तो सब स्टार्ट कहाँ से होता है, लेफ्ट साइड से होता है, राइट साइड में कुछ भी नहीं लिखेंगे किसी भी प्रकार का। चाहो तो आप लोग क्रमांक जैसे ही लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हो औपचारिक पत्र में, तो सामने उसके जस्ट सामने राइट में आप लोग दिनांक लिख सकते हैं, डेट लिख सकते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत है, आगे चलते हैं। अब देखिए आपसे पूछे पत्र कितने प्रकार का होता है, ऑब्जेक्टिव आपसे पूछा जा सकता है। आपको पता है ना जो पार्ट है ए होगा आपके एग्जाम में, पार्ट ए वह कैसा होगा प्यारे बच्चों, एमसीक्यू होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाला होगा। तो आपसे पूछा जा सकता है कि पत्र कितने प्रकार का होता है, तो कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा, एक होता है औपचारिक और दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र, ठीक है। औपचारिक क्या होता है मैं समझा चुका हूं, एक सरकारी कार्यालय से दूसरे सरकारी कार्यालय में लिखे जाने वाले या किसी भी सरकारी कार्यालय में लिखा जाने वाला पत्र जो होता है औपचारिक होता है। अनौपचारिक होता है सगे संबंधियों को लिखने वाले, जिसे हम दुख सुख की बातें भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम लोग दुख सुख की बातें नहीं कर सकते हैं, इसमें केवल अन्य पुरुष शैली में ही लिखा जाता है। देख लीजिए अनौपचारिक पत्र। विभिन्न सरकारी अर्ध सरकारी कार्यालयों, संस्थानों आदि को लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक पत्र के अंत पत्र के अंतर्गत आते हैं। ऐसे पत्रों के साथ हमारा कोई व्यक्तिगत संबंध नहीं होता है। आपसे पूछा जाता है किस प्रकार के पत्र में व्यक्तिगत संबंध होता है या नहीं होता है। व्यक्तिगत संबंध नहीं होता है तो औपचारिक हो गया, और व्यक्तिगत जहां संबंध होता है वह अनौपचारिक हो गया। या मैं एक चीज और बात करूं, आप लोगों से पूछा लिया जाए कि मान लो ये तो पत्र हो गया, आपसे पूछ लिया जाए कि औपचारिक शिक्षा क्या होती है। आपसे पूछा जाए कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की औपचारिक शिक्षा बताइए कहां तक हुई या कहां तक पढ़ा पढ़े वो, उनकी औपचारिक शिक्षा कहां तक चली। जयशंकर प्रसाद की औपचारिक शिक्षा, क्योंकि आपके ही सिलेबस में एक आत्मकथ्य है, कविता है जयशंकर प्रसाद जी की, बादल राग जो हमारी उत्साह जो हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है, तो क्यों नहीं पूछा जा सकता आप लोगों से कि बताइए औपचारिक शिक्षा निराला जी की, जयशंकर प्रसाद जी की, तो आप कहते हो सर जयशंकर प्रसाद जी की औपचारिक शिक्षा आठवीं कक्षा तक हुई, निराला जी की नौवीं कक्षा तक हुई, कहते हैं ना। तो औपचारिक शिक्षा क्या होती है? विद्यालय द्वारा प्राप्त की गई शिक्षा को औपचारिक शिक्षा कहा जाता है। जैसे आप लोग किसी स्कूल में जाते हो, एलकेजी यूकेजी नर्सरी पढ़ते हो ना आप लोग ट्वेल्थ तक, कॉलेज में जाते हो तो कॉलेज स्कूल विद्यालय द्वारा प्राप्त की गई शिक्षा को औपचारिक शिक्षा कहा जाता है। अनौपचारिक क्या होता है? परिवार द्वारा, समाज द्वारा जो शिक्षा दी जाती है उसे औपचारिक अनौपचारिक शिक्षा कहा जाता है। वैसे ही हम लोग यहाँ चर्चा करें तो औपचारिक जो पत्र होता है वह सरकारी, अर्ध सरकारी संस्थानों आदि में लिखे जाने वाले पत्र होते हैं और इनमें किसी प्रकार का कोई व्यक्तिगत, एक दूसरे से कोई व्यक्तिगत संबंध नहीं होता है, इसलिए हम इसमें दुख सुख की बातें नहीं कर सकते। जो अनौपचारिक पत्र होता है ये वे पत्र होते हैं जिसके साथ, जिनके साथ हमारा व्यक्तिगत संबंध होता है। अब व्यक्तिगत संबंध होगा तो बताइए दुख सुख की बातें कर सकते हैं या नहीं कर सकते? कर सकते हैं ना भाई, कैसा है, क्या हाल चाल है, और बता आपने जो पढ़ाई क्या, तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है, अच्छी चल रही है ना, ये बता वो क्या कर रहा है, वो मैडम थी वो पढ़ाती थी, अब कहाँ पढ़ाती हैं, वहीं पढ़ाती हैं क्या, वगैरह वगैरह। आप लोग कैसे भी बातें कर सकते हैं। ये पत्र सगे संबंधियों, सगे संबंधी जानते हैं जिसमें आपका चाचा, काका, ताऊ, बाबा, मामा, बुआ, फूफा जो भी होता है, एक्स वाई जेड, परिचितों आदि को लिखे जाते हैं। इन पत्रों से हमारी आत्मीयता जुड़ी रहती है, आत्मा जुड़ी रहती है। यार ये गलत हुआ, उनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था, वो एक नंबर से मेरिट्स में रह गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा बोलते हो नहीं बोलते हो तो ऐसा आप लोग कहाँ लिखेंगे? अनौपचारिक। ये दोनों हैं आपके सिलेबस में, ये विकल्प में होंगे दोनों, विकल्प यानी अथवा जिसे आप लोग बोलते हो, दोनों में से कोई एक पत्र आपको लिखना होगा। ठीक है, चलो आगे चले, समझ में आ गया यहां तक। अब किसी भी पत्र को लिखने लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान में रखना, यानी कोई भी पत्र आप लोग लिखते हैं, चाहे अनौपचारिक हो चाहे औपचारिक हो, तो आप लोग कैसे लिखेंगे वो समझे। <clears throat> भाषा शैली सरल होनी चाहिए, सहज होनी चाहिए और स्पष्ट लिखी हुई होनी चाहिए। संक्षिप्त रूप में लिखे होने चाहिए। संक्षिप्त क्या होता है? छोटा रूप, यानी कि फालतू की बातें नहीं होनी चाहिए उसमें, छोटा रूप बिल्कुल। मौलिकता होनी चाहिए, यानी मौलिक होना चाहिए, उसमें दिखावटीपन बनावटीपन नहीं होना चाहिए, मौलिक रूप से शब्दों का प्रयोग होना चाहिए उसमें। समझ में आया? तो भाषा सरल एवं सहज होनी चाहिए, संक्षिप्त रूप में लिखा होना चाहिए, मौलिकता होनी, दिखावटी बनावटी आदि शब्दों का प्रयोग उसमें बिल्कुल भी हमें नहीं करना चाहिए। ठीक है, यानी स्पष्ट रूप से लिखा हुआ होना चाहिए। अब देखिए, अब आपसे पूछे निम्नलिखित में से कौन सा औपचारिक पत्र नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा औपचारिक पत्र है, आपसे पूछ ले तो, तो औपचारिक कौन कौन से होते हैं, जैसे आवेदन हो गया, प्रार्थना पत्र हो गया, कार्यालय हो गया, व्यावसायिक पत्र हो गया आदि। अनौपचारिक में जैसे बधाई पत्र, निमंत्रण पत्र, सांत्वना। सांत्वना जानते हो ना कि कहीं पर कोई दुर्घटना हुई, किसी परिवार में कोई मौत मृत्यु हो चुकी है, तो आप लोग सांत्वना दुख प्रकट कर सकते हैं पत्र को लिख करके, ठीक है। ये ध्यान आपको ध्यान रखना जरूरी नहीं है, ऐसा मत सोचना कि एमसीक्यू नहीं पूछा जा सकता, कुछ भी आ सकता है, ध्यान रखना वो एग्जामिन के ऊपर निर्भर करता है। बात अलग है कि आपका बटा हुआ है सिलेबस कि व्याकरण इतने नंबरों का होगा, इसकी इस पार्ट से इतने नंबरों का टॉपिक आएगा, इस नंबर से आएगा, वैसे आपसे पूछा नहीं जाए डायरेक्ट आपसे तो कोई पत्र ही लिखवाएगा, ऐसा नहीं पूछा जाएगा पहली बात तो। फिर भी आप लोग थोड़ा ध्यान रखना है। अब देखो आपको क्या चाहिए कि आपके भाई की दो दिन की छुट्टी है और आपको दो दिन का अवकाश चाहने हेतु आपको एक प्रार्थना पत्र लिखना है और बहुत सारे लिखे होंगे। काफ़ी बार कहते हैं ना कि चलो देखते हैं मैथ्स का टीचर आया नहीं आया, आज तो नहीं आया, कल आया कोई, कल कोई नहीं, छुट्टी ले लेंगे। कह देंगे कि बीमार हो गया, कह देंगे कि आ, शादी थी परिवार में, कह देंगे कि भाई की शादी थी, अगेरा वगैरह आप लोग कैसे भी। पर बेटा झूठ कब तक चलेगा, पढ़ना तो फिर भी पड़ेगा ना। तो पढ़ाई स्टार्ट नहीं की है यदि आप लोगों ने हिंदी विषय की, तो आप लोग प्यारे बच्चों जुड़ जाइए जल्दी से यार। मैंने जितना पढ़ाया बस वही पढ़ना है, फिर देखो हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स क्यों नहीं आएंगे। फिर हम बात करेंगे जिस दिन आपका एग्जाम होगा उसी दिन हम लोग चर्चा करेंगे। देखो बेटा मैंने कहा था ना आप लोग पढ़ोगे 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 तो इतना पढ़ लोगे तो ये बात होगी। चलो देख लेते हैं अवकाश चाहने हेतु, ये तो सभी लिख सकते हैं कि सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जयपुर, ये तो हो गया किसका, प्रेषिति का पता। ये विषय हो गया दो दिन का अवकाश चाहने हेतु मुझे क्या चाहिए भाई, छुट्टी चाहिए, ठीक है। ये ये समझ में आया नहीं आया, आ गया। ये तो प्रेषिति हो गया जिसको भेजा जाता है, आप लिख रहे हैं प्रधानाचार्य जी को, ये सब्जेक्ट हो गया, विषय हो गया। अब आपको उसका विभाजन करना है महोदय। अब आप लोग लिख सकते हैं मुख्य विषय वस्तु, ये तो संबोधन हो गया आपका कि विषय अंतर्गत नंबर निवेदन है कि मैं, आप अपना नाम लिख सकते हो, मैं राजेंद्र सांखला, कक्षा tenth B A X Y Z जो भी आपका सेक्शन है, तो आप लोग लिख सकते हैं कि मुझे दो दिन का अवकाश चाहिए क्योंकि मेरे बड़े भाई की शादी है। आपकी अति कृपा होगी, आपको जो भी जैसे भाई आपको लिखा है मैं बता दूंगा आगे। अब आप लोग उनका धन्यवाद प्रकट करना है। अब आपको यहाँ जो भी लिखता है जिसे हम लोग प्रेक्षक कहते हैं, उसका पता हो जाएगा। बोलो समझ में आया या नहीं आया? आ गया अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग एक और। आपके शहर में दो दिनों से नल अर्थात पानी नहीं आ रहा, तो आप जलदाय विभाग को एक शिकायत पत्र पत्र लिखते हैं, लिखें। यानी कि आप कक्षा दस के छात्र हैं, अब आपको रो, रो, आपको लोग रोजाना स्कूल जाना पड़ता है, अब बिना आए तो जा नहीं सकते, एक दिन हो जाएगा, हैं, दो दिन हो जाए, तीसरे दिन तो फिर भी खुजली सी चलती रहेगी, ऐसे करते रहेंगे ना, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, नहाना तो पड़ेगा भाई, सीधी सी बात है। नहाने से दिमाग संतुलन में आ जाता है, एक जगह आ जाता है। तो दो दिन से नहीं आ रहा तो आप लोग क्या करेंगे? एक जिम्मेदार नागरिक हैं, नागरिक हैं तो जिम्मेदार नागरिक जलदाय विभाग को आप लोग एक पत्र लिखना है, शिकायती पत्र, तो देख लीजिए। सेवा में श्रीमान, देखो ध्यान रखना है, लेफ्ट साइड से लिखना है, बाएं साइड से लिखना है, आपको सब कुछ किसी भी प्रकार का कोई भी राइट साइड से नहीं लिखेगा किसी भी प्रकार से। सेवा में श्रीमान जल अभियंता, आप इंजीनियर हैं, जल विभाग यानी सॉरी आप इंजीनियर को लिख रहे हैं एक शिकायती पत्र, जयपुर, ये हो गया आपका प्रेषिती का पता। विषय नल अर्थात पानी नहीं आने के बाबत, यानी कि नल नहीं आ रहा है, पानी नहीं आ रहा है। भाई हम लोग स्कूल में जाते हैं रोजाना, हम बहुत सारे यहाँ बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए जाते हैं, तो उनको जल तो चाहिए नहाने के लिए, पीने के लिए पानी नहीं आता, नहाने के लिए जल नहीं आता। रोज़मर्रा की ज़िंदगी जी रहे हैं हम लोग, रोज़मर्रा कार्य में बिना जल के कोई भी कार्य नहीं किया जा सकता, तो आप लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं? आपकी जिम्मेदारी है कि आप लोग समय पे हमें जल उपलब्ध कराइए, पीने का पानी उपलब्ध कराइए, तो आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया। आगे देखो, महोदय संबोधन प्रकट कर रहे हैं उनका। विषय अंतर्गत नंबर निवेदन है कि फलाना फलाना मोहल्ला है हमारा, पहले तो आप लिख दो मैं फलाना, मैं मेरा नाम ये है और मैं इस मोहल्ले का एक जिम्मेदार नागरिक हूँ या मैं एक नागरिक हूँ, तो हमारे इस मोहल्ले में दो दिन से पानी नहीं आ रहा है। आ, और आप लोग या ऐसे स्टार्ट कर सकते हो, मैं कक्षा दस का विद्यार्थी ये हूँ और मैं रोज़ाना स्कूल जाता हूँ और हमारे इसी मोहल्ले से बहुत सारे व्यक्ति हैं जो रोज़ाना यहाँ से फलाना फलाना शहर में नौकरी के लिए जाते हैं रोज़ाना, तो उनको नहाने के लिए जल की आवश्यकता होती है और ये सब रोज़मर्रा की ज़िंदगी जी रहे हैं, तो आप लोगों को उनको पानी जल उपलब्ध कराइए समय पर। दो दिन से नहीं आ रहा तो उसकी आप जल्दी जल्दी कार्रवाई की जाए और जल उपलब्ध कराने की कोशिश की जाए, आपका अति कृपा होगी। धन्यवाद। आप लोग फिर आप लोग यहाँ लिख देंगे क्या, आप जो भी प्रेक्षक हैं, जो भी आप लोग लिख रहे हैं, आपका पता लिख देंगे अपने नाम सहित, ये होगा यहाँ पर। तो बोलो समझ में आया नहीं आया? ये थी औपचारिक की बात, किसकी थी? औपचारिक की, ठीक है। ये तो हो गया औपचारिक।
भगवती नगर बी जयपुर, ठीक है, एड्रेस हो गया। अब है आप विदेश में पढ़ाई कर रहे हैं तो आप अपने पिता को अपनी सकुशलता के लिए पत्र लिखें, तो ये हो गया आपका क्या, अनौपचारिक। अब इसमें आप अपने पिताजी को क्या लिखेंगे क्या नहीं वो आप लोग अच्छे से जानते हो। तो मैं तो ये कहूँगा प्यारे बच्चों कि आप है ना औपचारिक पर ध्यान देना, अनौपचारिक पर कम ही ध्यान देना, क्योंकि अनौपचारिक सब भी लिखेंगे, कोई दस परसेंट है जो औपचारिक में आएंगे, ठीक है। तो बहुत सीधा है, इजी है। अपना एड्रेस लिखेंगे पहले तो आप प्रेषक का पता, सॉरी प्रेषक का जिसको आप लोग भेज रहे हैं, प्रेषक या प्रेषिती का पता लिखेंगे। बी एक सौ तेरह भगवती नगर जयपुर हो गया, बी दस गणेश मंदिर के पास मोती डोंगरी जयपुर, ये हो गया आपका प्रेषिती का पता, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये तो क्या हो गया, प्रेषक भेजने वाला हो गया, प्रेषक या प्रेक्षक एक ही बात है, प्रेषक बोल दो या प्रेक्षक बोल दो, या प्रेषिती हो गया जिसको आप लोग भेज रहे हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है ना मैं क्या कह रहा हूँ। ये तो आपका हो गया बी एक सौ तेरह भगवती नगर जयपुर से आप कहाँ लिख रहे हैं, बी दस गणेश मंदिर के पास मोती नगर जयपुर को आप लोग लिख रहे हैं। तो दोनों हो गए एड्रेस, ध्यान रखना ये अनौपचारिक के अंतर्गत इस प्रकार से लिखा जाता है, गलती नहीं करनी आप लोगों को। अब आपका आदरणीय पिताजी को लिख रहे हैं, सादर चरण स्पर्श लिख रहे हैं, तो आप यहाँ पे अपनी मुख्य विषय वस्तु लिख दीजिए कि मैं ठीक हूँ, मेरी पढ़ाई भी अच्छी चल रही है, रोज़ाना दस किलो खाना भी खाता हूँ, रोज़ाना कसरत भी करता हूँ और पढ़ाई भी करता हूँ, झूठ मूठ से कुछ भी आप लोग लिख दीजिए। खुशी कर, आपको अपने पिताजी को खुशी रख, खुश रखना है तो पढ़ाई कीजिए अच्छे से मेहनत से। अब आप यहाँ पर अपना एड्रेस भी लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सॉरी, आप अपना नाम लिखेंगे क्योंकि पिताजी को लिख रहे हैं, एड्रेस तो आपने लिख ही दिया पहले ही। तो मुझे बता सकते हैं कि आपको समझ में आया या नहीं आया। आप इसे जल्दी से फास्ट ट्रैक्स में यानी कि डबल स्पीड करके आप पाँच मिनट में भी देख सकते हैं, कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अब ये कोड है यहाँ पर, ये कोड भी यूज करना है। ये कोड कहाँ यूज करना है, यदि आप लोग निश्चय बैच में जुड़ना चाहते हैं तो Y three two three code use करें और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। आप पावरफुल अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो भी आप कोड यूज करें वाई थ्री टू थ्री, तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। अब आप लोगों को पीडीएफ चाहिए, पीवाईक्यू चाहिए, जो भी आपको एक्स वाई जेड जो भी चाहिए प्यारे बच्चों, तो आप ADDA247 ऐप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, आपको सब फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। देखो हम लोग आप लोगों के लिए इतने मेहनत कर रहे हैं यार, आप लोगों से कह रहे हैं कि ये डाउनलोड करें ADDA247 ऐप, यहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्राप्त हो जाएगा। प्रत्येक सेशन आपको टाइम से लेना है। जिन क्वेश्चन की हम लोग प्रैक्टिस करवा रहे हैं, आप मेरे हमारे साथ साथ प्रैक्टिस करने के बाद भी अपने घर पर बैठकर पीडीएफ प्राप्त करके भी तैयारी कर सकते हैं। तो कौन माई का लाल हमारे हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने से रोक सकता है अभी? फिर भी कहीं भी आपको दिक्कत है तो निश्चय बैच में जुड़ जाइए ना, आपको कोड यूज करना है वाई थ्री टू थ्री, बस कोड यूज करके आप प्रत्येक सब्जेक्ट में हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने का दावा रखो ना यार। हम हम कह रहे हैं ना हंड्रेड वन प्रतिशत हम दिलाएंगे आपको लोग हंड्रेड परसेंट मार्क्स प्रत्येक सब्जेक्ट में। तो आ जाइए, जुड़ जाइए यार। इतना देरी, इतना सोचने की बात क्या है ना, कुछ पैसे में आप लोग पेड बैच से जुड़ने के लिए आ जाइए यार। हम लोग मेहनत करेंगे आप लोगों के साथ साथ में, डबल मेहनत करेंगे, आप लोग मजा आएगा आपको। हाँ यार, ना कुछ पैसे में हमें हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स प्रत्येक सब्जेक्ट में प्राप्त हो चुके हैं।
ठीक है, तो आप लोग कहाँ पढ़ रहे हैं? Adda, Adda247 class 9th and 10th YouTube channel पर। अच्छा लगे तो लाइक वगैरह आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन कमेंट अवश्य करना। मैं कमेंट देखता रहता हूँ, बहुत कम बच्चों के कमेंट आ रहे हैं फिलहाल, क्योंकि वो कहते हैं ना कि हिंदी सर हम बाद में पढ़ेंगे यार, इतने दिन पढ़ लेंगे तो ये काम हो जाएगा। नहीं प्यारे बच्चों, हिंदी विषय भी मैथ साइंस की तरह उतना ही महत्वपूर्ण है जितना आपके अदर सब्जेक्ट हैं। यदि आप लोग यहां से 100% मार्क्स प्राप्त करते हैं तो आप लोग बहुत अच्छी परसेंटेज अचीव कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।